हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए फास्टेस्ट ट्रिक्स करेंगे फॉर द मल्टीप्लिकेशन। तो अगर ये आपको ट्रिक्स आ गए तो लगभग आपका वन बाय फिफ्थ टाइम में ही आप सोल्व कर देंगे। अगर आपको पहले किसी कैलकुलेशन में अगर मान लीजिए टू मिनट्स लगते थे तो उसका वन बाय फिफ्थ टाइम ही लगेगा अब अब आपको कैलकुलेशन को करने में। मींस अगर किसी कैलकुलेशन में अगर आप 120 सेकंड ले रहे थे तो आपको 24 सेकंड ही लगेंगे, और अगर आप किसी कैलकुलेशन में 60 सेकंड यानी कि एक मिनट ले रहे हैं तो सिर्फ 12 सेकंड ही ले लगेंगे। तो आप चाहे कैलकुलेटर पे ये कैलकुलेशन साथ में कंपेयर करके देख लेना देख लेना और कैलकुलेशन से भी फास्टेस्ट हम इस वीडियो में कैलकुलेशन करने के ट्रिक जानेंगे। तो द फर्स्ट ट्रिक स्टार्ट करते हैं। मान लीजिए आपके पास दो नंबर्स हैं, इसकी मल्टीप्लिकेशन करनी है अपने आपने। एक और नंबर लिख देता हूं मैं, इसकी मल्टीप्लिकेशन करनी है आपने, ठीक है जी। तो ये दो सिंपल मैंने मल्टीप्लिकेशन आपको दी, तो आपने इनकी मल्टीप्लिकेशन शुरू की तो उसके पहले आपने क्या किया, इसका पॉइंट हटाया, पॉइंट हटाने के बाद 105 को 104 से मल्टीप्लाई की, बाद में मल्टीप्लाई के थ्री स्टेप हुए, थ्री स्टेप करने के बाद आपने पॉइंट लगाया, तो काफ़ी टाइम आपका कंज्यूम हो गया। तो सिंपल क्या मेथड है इसमें, फाइव को फोर में ऐड कीजिए, फाइव को फोर से मल्टीप्लाई कीजिए, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। कैसे हुआ वो हम बाद में समझेंगे, तो अभी के लिए आपने सिर्फ ये याद करना है कि फाइव को फोर में ऐड कीजिए, फाइव इंटू फोर कीजिए, तो खत्म। ये वाली मल्टीप्लिकेशन अब हम देखते हैं। ये हंड्रेड से टेन से पॉइंट थ्री कम है, थ्री को इसमें से माइनस कीजिए, थ्री इंटू टू, थ्री कम टू कम, three into two that is zero six, zero six लगाना है ये आपने, ये आप याद रखिएगा। ये हंड्रेड से नाइन्टी सेवन थ्री कम है, ये हंड्रेड से नाइन्टी एट टू कम है, three into two that is point six. तो सिंपल एक दो और करते हैं अब हम। जैसे ये करना है आपको, वन ऐड कीजिए और ज़ीरो सिक्स, दिस इज आंसर. तो नेक्स्ट मल्टीप्लिकेशन अब मैं डालता हूं आपको, ये आपको सोल्व करनी है। तो ये हंड्रेड से एट कम है, एट में एट इसमें से माइनस कर दीजिए, कितना आ गया एटी एट पॉइंट, ये एट कम ये फोर कम, एट इंटू फोर थर्टी टू, तो ये हमारा आंसर। तो सिंपल मल्टीप्लिकेशन का ये ट्रिक है। तो अगर आपको धीरे धीरे ये समझ आ गया तो आपको इससे बहुत ही फायदा होने वाला है। तो नेक्स्ट करते हैं अब हम। मान लीजिए आपने 10.1 को 9.8 से मल्टीप्लिकेशन करनी है, तो अभी इसको कैसे सोल्व करना है वो ध्यान से आपने देखना है। तो इसमें थोड़ा सा आपको सोचना पड़ेगा। पहले आपने ये 100 से 2 कम है, 2 इससे माइनस कर दीजिए, ये आ गया 99।
तो ये हंड्रेड से वन ज़्यादा, ये हंड्रेड से टू कम, वन इंटू टू टू, तो पॉइंट ज़ीरो टू को इसमें से माइनस कीजिएगा तो ये कितना आ जाएगा, ninety eight point nine eight, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है जी, सिंपल था ट्रिक। तो नेक्स्ट अभी और ट्रिक्स बाकी हैं, एक दो और कैलकुलेशन करेंगे। जैसे आपने करना है ten point two into nine point seven, तो ये थ्री कम है, थ्री को इसमें से माइनस कीजिए, नाइन नाइन पॉइंट ज़ीरो आ गया, तो three into two that is point six, this is answer. तो इस Multiplication ट्रिक से आपका काफ़ी टाइम जो है वो सेव हो जाएगा। तो इसमें बेसिकली हमने इन पॉइंट को पहले इस पॉइंट को भूल जाइए, तो आपने ट्रिक एक्चुअली में क्या है, हंड्रेड से ये जितना अगर दोनों रकमें हमारी हंड्रेड से ज़्यादा हैं तो एक रकम में दूसरी का जो हंड्रेड से ज़्यादा वाली रकम है उसको ऐड करना है वन हंड्रेड नाइन, दोनों को मल्टीप्लाई करा के साथ में लिखना है। तो अगर हंड्रेड से दोनों रकमें कम हैं तो एक जितनी हंड्रेड से कम है थ्री, इससे माइनस करना है और थ्री इंटू टू करना है, जीरो सिक्स साथ में आना है। ठीक है जी। और अगर एक रकम हंड्रेड से ज़्यादा और एक रकम हंड्रेड से कम है तो आपने क्या करना है, जो हंड्रेड से कम है उतनी रकम को इससे माइनस करना है, नाइन्टी नाइन, नाइन्टी नाइन आ गया तो नाइन्टी नाइन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो, तो ये वन ज़्यादा है, ये टू कम है, one into two point two, तो ये माइनस करना है इसमें से, ये आंसर आएगा हमारा। ऐसे इधर भी हमने थ्री कम थे, थ्री माइनस किया ninety nine, three into two that is point zero six, इसमें से माइनस करना है नाइन्टी नाइन में से। तो ये था हमारा ट्रिक। एक और कैलकुलेशन अब हम, हम थोड़ी बड़ी करते हैं। मान लीजिए हमने ये मल्टीप्लाई करना है, थर्टीन ज़्यादा है, थर्टीन इसमें ऐड करेंगे one twenty five point zero zero, twelve into thirteen that is one fifty six, तो वन पॉइंट फाइव सिक्स इसमें ऐड करेंगे, one twenty six point five six इसका आंसर आ जाएगा। तो ऐसे आप और भी बड़ी Multiplication कर सकते हैं। Thank you for watching this video.